नमस्कार दोस्तों, cisf head constable ministerial 2019 के पीएसटी डीवी के एडमिट कार्ड सीआईएसएफ ने रिलीज कर दिए हैं। ऐसे में रिलीज करने के बाद भी आप में से बहुत सारे बच्चों को एडमिट कार्ड्स डाउनलोड करने में दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है। और दो तरह की मुख्यतः समस्याएं हैं जिनका आप कैंडिडेट सामना कर रहे हैं, वो है कि आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और आईडी पासवर्ड भूल चुके हैं, और एक आप जब लॉगिन कर रहे हैं तो आपको एक मैसेज शो हो रहा है कि new update will coming soon. So यहां पर सबसे पहले अगर हम बात करें कि new update will coming soon का आपको मैसेज क्यों दिखाई दे रहा है, तो उसका कारण क्या है कि आपका देखिए 96 सेंटर्स के ऊपर आपका पहले 2019 के अंदर आपका क्या किया गया था, आपका पीएसटी करवाया गया था, और इस बार 30 सेंटर्स के ऊपर आपका क्या करवाया जा रहा है, पीएसटी करवाया जा रहा है। अब जो एडमिट कार्ड आपके आएंगे, ठीक है, एडमिट कार्ड जो आएंगे वो आएंगे सिर्फ 30 सेंटर वालों के, ठीक है। इनके अलावा जो जितने भी बच जाते हैं आपके, उनके एडमिट कार्ड यहां पर नहीं आएंगे। लेकिन यहां पर हो क्या रहा है कि आपके जितने भी बच्चे जिन्होंने 96 में चाहे वो कितने भी सेंटर के थे, वो सभी बच्चे क्या कर रहे हैं, बार-बार लॉगिन कर रहे हैं और चेक कर रहे हैं कि भाई हमारा एडमिट कार्ड आया है या नहीं आया है। ऐसे में सीआईएसएफ ने क्या किया, एक आइडेंटिफाई करने के लिए कि भाई अगर तुम इस लिस्ट में नहीं हो, तुम सिलेक्टेड हो, और भाई तुम इस लिस्ट के अंदर हो, तुम्हें अपना पीएसटी देने के लिए आना है। ऐसे में जो भी बच्चे <clears throat> इनमें इन 30 वालों के जितने भी बच्चे थे उनके तो आएंगे एडमिट कार्ड, और इन 30 सेंटर्स के अलावा जितने भी आपके बच्चे बच जाते हैं, जितने भी रिमेनिंग बच्चे हैं, उनको एक मैसेज आएगा ये वाला, new update will coming soon. इसका मतलब है कि आप सभी लोगों के लिए कोई भी नई अपडेट बहुत जल्दी आपके लिए आएगी। आप वेट कीजिएगा कि भाई आपका जो एडमिट कार्ड है वो नहीं आएगा, साथ में आप सिलेक्टेड हो, आप ऑलरेडी सिलेक्टेड हो, सो आपके लिए अब नई अपडेट आएगी। और नई अपडेट किसके लिए आएगी, written exam के लिए आएगी कि अभी आप वेट करो, जब इनका पीएसटी हो जाएगा, इनका सब कुछ हो जाएगा, उनके बाद जब आप लॉगिन करोगे तो आपको न्यू अपडेट मिलेगी कि हाँ आप सिलेक्टेड हो, अब आप अपने written exam के जो एडमिट कार्ड है उन्हें डाउनलोड कर सकते हो। सो ये एक आइडेंटिफाई करने के लिए है कि जो भी स्टूडेंट है जो बिल्कुल अलग हैं, जिनका 30 सेंटर में नाम नहीं है, वो वेट करें न्यू अपडेट का, जब इनका पीएसटी हो जाएगा उनके बाद, ठीक है। सो अभी आपको वेट करना है, अभी आपके लिए जब भी नई अपडेट आएगी तो आपको मैसेज हट जाएगा और आप अपना लॉगिन करके चेक कर सकते हैं। अब दूसरी समस्या, कुछ बच्चे कह रहे हैं कि सर मेरा 2019 के अंदर था, मेरा लिस्ट के अंदर नाम भी नहीं था, लेकिन मैं फॉरगेट पासवर्ड और आईडी वाला ऑप्शन करके और मैंने ये वाला जो है यहाँ पर लॉगिन कर लिया और मुझे जो एडमिट कार्ड वहां पर शो हुआ वो 2019 वाला हुआ, क्योंकि मेरा नाम 30 सेंटर के अंदर नहीं था। तो क्या मुझे रिटर्न एग्जाम के अंदर कोई दिक्कत होगी? तो अगर आपने फॉरगॉट पासवर्ड और रजिस्ट्रेशन आईडी का ऑप्शन चूज कर लिया तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी, ये आपका हक है। आप एक बार करिए, दो बार करिए, पचास बार करिए, सौ बार करिए, लाख बार करिए, आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है आपके फाइनल रिटर्न एग्जाम के एडमिट कार्ड को डाउनलोड करने में या एग्जाम देने के अंदर, ठीक है। सो आप अगर भूल गए हो तो आप बार बार लॉगिन कर सकते हो, तो आप दोबारा कर सकते हो, तिबारा, आप 10 बार, 50 बार, कितनी भी बार आप कर सकते हो, आपको घबराने की जरूरत नहीं है। अब दूसरा है फॉरगेट रजिस्ट्रेशन आईडी और पासवर्ड अगर हो गया है तो ऐसे में आप उसको रिकवर कर सकते हैं। रिकवर करने के लिए आपके पास आपकी ईमेल आईडी, आपका फोन नंबर होना चाहिए, और अगर आपके पास आपकी ईमेल आईडी, आपका फोन नंबर नहीं है, ऐसे में आप cisf के हेल्पलाइन नंबर, ठीक है, हेल्पलाइन नंबर के ऊपर कॉल कर कर वहां से आप अपनी एडवाइस ले सकते हैं कि अब मेरे पास ऐसा ऐसा हो गया है, अब मुझे क्या करना चाहिए। They will guide you better, आपको अच्छे से वो गाइड करेंगे और जैसा वो आपको बताते हैं उसके अकॉर्डिंग फिर आप वो करते जाइए, आपका रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड आ जाएगा। इसके अलावा आप cisf की इस, जो स्टूडेंट कैंडिडेट को सपोर्ट करती है वो ईमेल आईडी लेकर आप उस पर उन्हें ईमेल भी कर सकते हो, उसका भी रिप्लाई आपको मिल जाएगा। बेस्ट है कि आप फोन नंबर पर उनको फोन कीजिएगा, उनके हेडक्वार्टर पे फोन कीजिएगा और वहां से फोन पर ही वो आपको जैसा गाइड करे आप वैसे ही उनके अकॉर्डिंग करते जाना, आपको कोई भी दिक्कत यहां पर नहीं होगी, ठीक है भाई। सो यहां पर मेन जिनके पास भी मैसेज आया है ये उनके लिए आया है जो ऑलरेडी सिलेक्ट है और वो ट्राई कर रहे हैं एडमिट कार्ड को चेक करने की, ठीक है ना। तो ये घबराने की जरूरत नहीं, अच्छी बात है कि आपके पास मैसेज आया तो इसका मतलब है कि आप सिलेक्ट है, ठीक है ना। और रही बात फॉरगेट आईडी और पासवर्ड की, तो अगर आपके पास ईमेल फोन नंबर है तो आप रिकवर कर लेंगे, और अगर नहीं है तो आप हेडक्वार्टर पे कॉल कर कर अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड करने के स्टेप्स जो हैं वो उनसे पूछ सकते हैं, ठीक है। सो फिलहाल के लिए वीडियो में इतना ही, मुझे इजाजत दीजिएगा, अगले वीडियो में आपसे फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।